अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं Zee Lifestyle. आपके भी चेहरे पे बहुत ज़्यादा एक्नी हो रही है, एक्सेसिव ऑयल हो रहा है, गर्मी से बहुत ज़्यादा पस वाले दाने बन रहे हैं और चेहरे पे डार्क स्पॉट्स हो रहे हैं, तो आज की रेमेडी आपके लिए है। बेसन से हम बनाएंगे। बेसन बहुत ही अच्छा होता है ऑयली स्किन के लिए और बहुत फेस क्लियर कर देता है। इस फेस पैक में तमाम ऐसे इंग्रेडिएंट्स जाएंगे जो आपके फेस को क्लियर कर देंगे, आपके फेस से एक्नी, पिंपल्स और एक्सेसिव ऑयल को, इम्प्योरिटीज़ को दूर करेंगे। चैनल पे न्यू है तो do subscribe और बेल आइकन ऑन कर लें ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिले। तो सबसे पहले हमें चाहिए होगा बेसन। इसने मेरे भी फेस को बहुत क्लियर किया है। मेरे चैनल पे आपको बहुत से फेस वॉश मिल जाएंगे, बेसन के फेस पैक मिल जाएंगे। तो एक चम्मच मैं ले रही हूँ बेसन का, जो इम्प्योरिटीज़ को दूर करता है, ऑयली स्किन को ट्रीट करने के लिए बहुत अच्छा है। एक्नी स्कार्स को वैनिश करने के लिए, चेहरे पे जो पिंपल्स हैं, एक्टिव एक्नी है, उसको ड्राई आउट करने के लिए, इन्फेक्शन दूर करने के लिए मैं इसमें चुटकी हल्दी का डाल रही हूँ, जो बहुत अच्छे से हील करता है वुंड्स को। बात करते हैं हरे भरे इंग्रेडिएंट की, जो इसका फेस पैक का कलर भी चेंज करेगा और आपके चेहरे को भी टेक्सचर को चेंज करेगा। ये है पुदीना। मैंने पुदीने को फ्रेश लेके यहाँ पे ड्राई कर लिया है। ये जितना आपके स्टमक के लिए अच्छा है, डाइजेशन को अच्छा करता है, आपके इनर गट हेल्थ के लिए अच्छा है, उतना ही आपके चेहरे पे अप्लाई करेंगे तो बहुत ही अच्छा आपको कूलिंग इफेक्ट देगा। इसमें मेंथॉल होता है जो बहुत अच्छे से आपके चेहरे को काम डाउन, कूल करता है, जो आपको एक्टिव एक्ने की वजह से बहुत इन्फ्लेमेशन हो रही होती है। मैंने इसका पाउडर बना के रखा हुआ है, आप भी इसका पाउडर बना के रख सकते हैं, खाने पे डाल के, सैलड्स पे डाल के यूज़ कर सकते हैं और इसके साथ फेस पैक्स बहुत अच्छे इंस्टेंट बना सकते हैं इससे, जिस तरह मैं भी आपको बता रही हूँ। तो ये मैं ले लूँगी। ये इसके अलावा आपकी एक्नी के लिए बहुत अच्छा है, एंटीऑक्सीडेंट्स हैं इसमें, नेचुरल क्लेंस करता है, टोनर बहुत अच्छा है और इसके साथ चेहरे को मॉइस्चराइज़ भी रखता है, बहुत अच्छे से टोन अप करता है, आपकी स्किन को ड्राई आउट नहीं होने देता। तो मैं इसका तकरीबन 1 स्पून ही इसमें ऐड कर लूँगी, जो हमारे फेस को रिंकल फ्री भी बनाता है और बहुत ही अच्छी इसकी खुशबू आएगी। आप ये तीनों इंग्रेडिएंट्स को मिक्स करके जार में भी रख सकते हैं और जब आपने यूज़ करना है ये फ्रिज में रखें, आप एक चम्मच लें और इंस्टेंट आपका फेस पैक बन के तैयार हो जाएगा। इसमें मैं डालूँगी 1 स्पून रोज़ वाटर का, ताकि हमारी ये बहुत अच्छे से फेस पैक की पेस्ट बन सके, जो हम अपने पूरे फेस पे अप्लाई करेंगे। अगर आपका बहुत ऑयली फेस है, बहुत ज़्यादा डार्क स्पॉट्स हो रहे हैं आपके चेहरे पे, बहुत ज़्यादा एक्नी होती है, ऑयल बहुत आ रहा है, इम्प्योरिटीज़, इवन के टैनिंग धूप की वजह से बहुत ज़्यादा हो रही है, तो आप फुल फेस पे अप्लाई करें। अगर आप चाहें तो ओवरनाइट अपने पिंपल्स पे भी इसको स्पॉट्स पे लगा लें, जहाँ जहाँ पिंपल्स हैं ये उसको ओवरनाइट ड्राई आउट कर देगा। थोड़ा सा थिक है तो मैं इसमें 1 स्पून और रोज़ वाटर का डालूंगी, तो तकरीबन आपको 2 स्पून्स इसमें रोज़ वाटर के ऐड करने होंगे, तो आपका बहुत अच्छे से पेस्ट बन जाएगा जो इवनली आपके फेस पे अप्लाई हो जाएगा। इसमें तमाम इंग्रेडिएंट्स ऐसे हैं जो एक्नी के लिए बहुत अच्छे से वर्क करते हैं। आपकी अनइवन स्किन टोन हो रही है, आपको टैनिंग हो रही है, डार्क स्पॉट्स हैं, चेहरे पे बहुत ज़्यादा दाग धब्बे हो रहे हैं एक्नी की वजह से, क्योंकि जब पिंपल्स जाते हैं एक तो उनको छेड़ना नहीं चाहिए, लेकिन अगर आपके पिंपल्स जाते भी हैं तो अक्सर दाग रह जाते हैं या बहुत ज़्यादा ईचिंग हो रही होती है, आजकल पसीना बहुत ज़्यादा आ रहा है, गर्मी बहुत ज़्यादा है तो फेस रेड हो रहा होता है, जिसकी वजह से जहाँ जहाँ आपकी एक्नी है वो भी ट्रिगर हो रही होती है, क्योंकि इसमें बैक्टीरियल या इन्फेक्शन आपको फील हो रहा होता है, इन्फ्लेमेशन, तो इसको भी ये काम डाउन करेगा। इसमें कूलिंग इफेक्ट बहुत ज़्यादा है। इसके साथ ये आपकी स्किन को क्लियर और स्पॉटलेस भी बनाता है। रोज़ वाटर भी बहुत अच्छे से आपके फेस को क्लियर और सॉफ्ट सफल करने में हेल्प करता है। इम्प्योरिटीज़ आपके चेहरे से दूर हो जाएंगी तो आपका चेहरा बहुत अच्छा क्लियर होगा, क्लीन होगा और आपके फेस को बहुत अच्छे से ब्राइटनिंग इफेक्ट मिलेगा, लाइटनिंग इफेक्ट मिलेगा, क्योंकि इसमें प्रॉपर्टीज़ हैं जो चेहरे को लाइटर टोन की तरफ लेके जाती हैं। अगर बहुत ज़्यादा आपके फेस पे टैनिंग हो रही है तो उसको भी लाइटर टोन की तरफ ले जाएंगे। ये तमाम इंग्रेडिएंट्स मिक्स करके आपने अच्छे से फेस वॉश करना है और इसको अप्लाई कर लेना है। 5 मिनट्स के बाद फेस को वॉश कर लें, आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे और बहुत अच्छे से आपका चेहरा जो है वो क्लियर और क्लीन होना स्टार्ट हो जाएगा। तो इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप इसको चाहें तो जार में भी पाउडर्स को बना के सेव कर सकते हैं। और अगर आप ऑयली स्किन को क्लियर करने के लिए नेचुरल फेस वॉश चाहते हैं तो besan face wash daily use कर सकते हैं, बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। आपको रेमेडी कैसी लगी है ट्राई करने के बाद ज़रूर फीडबैक दीजिएगा। मुझे रहेगा आपके फीडबैक का इंतज़ार। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मिलूंगी आपसे नेक्स्ट न्यू वीडियो में। Stay tuned.